समकालीन विश्व राजनीति में आज हम अमेरिका की वर्चस्व को स्थापित करने वाली या अमेरिका द्वारा विश्व को अपने वर्चस्व को दिखाने की एक घटना का ज़िक्र करेंगे, जिसमें हम operation Iraqi freedom पर चर्चा करेंगे। यह वर्ष 2003 की बात है, जब 19 मार्च 2003 को अमेरिका के नेतृत्व में 40 से अधिक देशों ने operation Iraqi freedom चलाया, जिसे हम आकांक्षाओं का महाजोट या कोalition ऑफ़ विलिंग्स के नाम से जानते हैं। इराक पर हमले करने का मुख्य कारण विश्व को यह बताया गया कि इराक सामूहिक संहार के हथियार बना रहा है और यदि वह इन हथियार को बनाने में सफल रहा तो इससे सामूहिक संहार हो सकता है। इसे देखते हुए 40 से अधिक देशों ने इराक पर आक्रमण कर दिया। इस युद्ध के लिए संयुक्त राष्ट्र संघ से भी कोई अनुमति नहीं ली गई। युद्ध के बाद इराक में ऐसे किसी भी प्रकार के हथियारों की मौजूदगी का प्रमाण नहीं मिला, जिससे यह बात स्पष्ट हो सके कि अमेरिका द्वारा जिस संदेह या शंका को लेकर इराक पर हमला किया गया था, वह साबित हो सके। अर्थात 40 से अधिक देशों का इराक पर हमला करना सफल नहीं रहा या जिस मकसद के लिए उन्होंने वहाँ पर हमला किया, वह मकसद देखने को नहीं मिला। हालाँकि कुछ विशेषज्ञों का मानना है कि अमेरिका द्वारा इराक पर हमला करना सिर्फ़ एक बहाना था कि वह सामूहिक संहार के हथियार बना रहा है, जबकि इस युद्ध का असली मकसद वहाँ के तेल भंडारों पर अपना नियंत्रण स्थापित करना था और वहाँ पर अपनी मनपसंद सरकार का गठन करना था। जब हम अमेरिका द्वारा किए गए इस युद्ध को देखते हैं तो उसके कुछ परिणाम हम देखते हैं, वो परिणाम इस प्रकार निकले। इस युद्ध के बाद इराक से सद्दाम हुसैन की सरकार चली गई, लेकिन अमेरिका इराक को शांत करने में असफल रहा, यानी कि जो अशांति युद्ध के द्वारा इराक में फैलाई गई थी, वह बाद के वर्षों में भी देखी गई, जिससे स्पष्ट होता है कि इराक में अशांति का मुख्य कारण अमेरिका रहा है। दूसरा, इराक में अमेरिका के खिलाफ विद्रोह होने लगा, यानी कि इराकी नागरिकों के द्वारा अमेरिका के इस गतिविधि का विरोध किया गया। तीसरा, इस युद्ध में अमेरिका के तीन हज़ार से अधिक सैनिकों की मृत्यु हुई और पचास हज़ार से अधिक इराकी नागरिक भी इस युद्ध में मारे गए।
हम देखते हैं कि जब जब अमेरिका द्वारा अपने वर्चस्व को स्थापित करने की कोशिश की गई तो कहीं ना कहीं उसमें नुकसान अमेरिका को भी हुआ। लेकिन विशेषज्ञों का मानना है कि operation Iraqi freedom चलाकर अमेरिका को उतना ज़्यादा लाभ नहीं मिला जितना उसे हानि हुई। चौथा, इराक पर अमेरिकी हमला सैन्य और राजनीतिक धरातल पर असफल सिद्ध हुआ, क्योंकि अमेरिका को वहाँ पर अपनी मनपसंद सरकार गठन करने का अवसर नहीं मिला, या हम ये कह सकते हैं अमेरिका अपने मंसूबों पर कामयाब नहीं हो पाया। आज के इस प्रकरण के जो अभ्यास प्रश्न हैं वो इस प्रकार हैं। पहला है, आकांक्षियों की महाजोट यानी कि कोalition ऑफ विलिंग्स में कितने देश शामिल थे? दूसरा, operation Iraqi freedom से क्या तात्पर्य है? तीसरा, सन 2003 में अमेरिका द्वारा इराक पर किए गए हमले का मुख्य उद्देश्य क्या था? चौथा, operation Iraqi freedom के परिणामों की व्याख्या कीजिए। शीत युद्ध की समाप्ति के बाद अमेरिका द्वारा अपने वर्चस्व को स्थापित करने के लिए प्रथम खाड़ी युद्ध जो कि 1990 में चलाया गया था, उसके बाद उसके द्वारा 1999 में भी आतंकवादियों के संगठनों को सफाया करने के लिए कई कदम उठाए गए। फिर उसके बाद वर्ष 2003 में operation Iraqi freedom चलाया गया, यानी कि शीत युद्ध के बाद भी अमेरिका अपने वर्चस्व को स्थापित करने के लिए कई ऐसे सैन्य कार्रवाइयाँ करता रहा ताकि उसका वर्चस्व स्थापित हो सके। आज के इस प्रकरण में इतना ही। धन्यवाद।